अब आपको लगता है कि इससे तमाम तरहां के जो विवसाएं हैं अब उनको कह सकते हैं कि एक व्यापत सर्पर विभिन विवसाएं हैं जिनको अब आर्थिक गति विधियों को आगे बढ़ाने की एक छूट है तो इससे एक बड़ा बदलाव आएगा क्योंकि अभी तक जो आप की जा रही थी उद्יב आख जगद की उद्यमियों की दवारा भी यही बात की जा रही थी कि कुछ है क्वी खेत्र हैं जो नहीं कुल हैं तो सुझे दbt्रावा हैं आ रही थी आपको लगता है कि अब वह बाढ़ाई भी दूर ज़ियाएं अनॉ को जारीर hack अपने स्टेट्स में अपने जो वो सोचते हैं कि अपने हाँ कोविट कैसे पहल रहा है उसके ज़री एक थोड़े और आइकम उसको आड कर सकते हैं प्रोबिटे लिस्स में अगर स्टेट्स चंटेंडमेंट जोन्स को नेरो करें घर पे या मोहले पे लेकर आइज तो अगर जो लोग जाकर कि किसे और शेर में जाकर बिजनस भी करना चाहते थे उनके लिए दिक्तत हो रहे थे हैं अभी होटेल्स खुलना एक बहुत बड़ी बात है और दूसरा जो रेस्ट्रॉण एरिया जो काफी लॉक्डाउन के विजए से काफी एकनोड़ी अक्टिवी जैसा इस क्योंकि अनलॉक वान को हमें लॉक्डाउन फोर से देखकर समझने की जरूरत है क्योंकि लॉक्डाउन फोर में भी बहुत सारी गतिवितियों को छूट मिली थी खास दोर पे बाजार दुकान ए खुल रही थी आवाजाही लोगों की हो रही थी हालांकि ग्राहक उन पर भी रहेगी कि वो सोशल डिस्टेंसिंग जैसे नियमों का गंभीरता से पालन करें आपको लगता है अभी तक आपको फीड़बैक मिला होगा लॉक्डाउन फोर के बाद भी क्या आपको लगता है कि इस पर भी गंभीरता से कॉर्परेट जगत भी बोर कर रहा है औ उद्योग जगत उसका स्वागत करती है उद्योग जगत यह सारे सुपी इसको फॉलो करेगी लेकिन सबसे बड़ी जो जिम्मेवारी है आती है वो आप और हम वो सारे जो नागरिक है इस देश में कि वो भी इन जो सोशल डिस्टेंसिंसिंग के दो गज की जो जूरी का ज तो एक बहुत बड़ा कदम होगा कि देश इस कुवेट के फैलेक पे एक काबू पास सकता है और एकनोमिक अक्टिविटी भी एक तरीके से बढ़ सकती है और लोगों जिनके पास नौकरी नहीं थी जिनके पास कमाने का कोई सादन नहीं था अब वो सब बदल सकता है और ल ग्रिह राज्यों की ओर जा चुके हैं उत्तर प्रदेश जैसे ऐसा राज्य है जो इनी श्रमिकों को वापस पहुंचे है उत्तर प्रदेश के श्रमिक उनको लेकर स्किल मैपिंग कर रहा है किस तरीके से उन्हें रोजगार के अफसर मुहिया कराए जाए जाए साड़े दस लाग से ज्यादा की रिक्वार्मेंट उद्योगों की द्वारा उत्तर प्रदेश की द्वारा मुख्य मंत्री को दी जा चुकी है कहां तक आपको लगता है कि यह जो तस्वीर है श्रमिकों की उपलब्धी कच्चे माल की उपलब्धी और वर्किंग कापिटल की उपलब्धी यह कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो उद्योगों के लिए बहुत जरूरी होते हैं कहां तक आपको लगता है कि अब अनलॉक वान इन मुद्दों पर भी गौर करते हुए एक बहुतर महौल काम करने का उद्योगों को दे पाएगा तो आपने तीन चीज़े का जिकर किया था वाप्रजी एक तो पहले है जो वोकिंग कैपिटल अगए रहा है उसमें जो आतमत देन बर पैकेज जिसके जवारा MSME के लिए जो तीन लाग प्रोर का एक जो फंड क्रियेट किया था 100% गारेंटी के लिए वो बहुत ही फैदेबंध होगा इस समय मीडियम और स्माल इंडस्ट्रीज को उसमें और उसमें एक आटमेडिक रूट का एक एलान किया था अगर अब अगले तीन चार दिन में अगर जो इंडस्ट्री उस इलाके में उन लोगों की उनकी जरूरत है और वो जो श्रमक है कहीं दूर नहीं जाना चाहते हैं काम करने के लिए वहां पे मैचिंग का एक प्रवधान है और जो जिन चोटे और बड़े कारेगर को कंपनीज को वैसे कारेगर चाहिए उनकी मै सब्सक्राइब यह वापस अपने काम में क्यूंकि काफी लोग है जो वापस अना चाहते थे लेकिन उनके पास साधन नहीं ते क्यूंकि वह यह या तो हर्विस्टिंग के लिए गये ते या कोई लोग पोली के छुट्टी के लिए गये तो वो लोग वापस नहीं आते और economic activity में हिस्सा ले। की मार्किंग करनी होगी इसको पहचान करना होगा बफर जोन की पहचान करनी होगी ताकि जो संक्रमित लोग है उनसे संक्रमन ना पहले। कि इसमें एक चीज और वी इंट्रेस्टिंग है कि आज सुवफ धानमंत्री नरेन बोदी का वो जो लिटर है देश्वासियों के नाम उनका जो आडियो लिटर का था वो को रिलीज हुआ था उसमें इस बारे में भी बात उन्होंने आत्मिलिफ़ भारत और जो कोविड के जो वरियस इंपक्ट्स हैं और हमें अर्थिक जगत में कैसे अक्टिविटी को रिज्यूम करना है उस बारे में बात थी सोसल डिस्टंसिंग की बात थी और ये बात की ज है इस मामले में काफी एहम है कि हुस्पिटालिटी सेक्टर को छूट मिलती है फुलने की जो होटेल्स हैं रेस्टरौन है और यह बहुत बड़ी चीज है और जैसे शॉपिंग मॉल भी उसके सपी आने है लेकिन उसके साथ बता रहे थे लेकिन उसके साथ क्या है कि एक पानिक के स्थिती में हैं हम सोचल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करें आप जो कंपाइनमेंट जोन की बात करी है तो स्टेट एजनसीज है डिस्ट्रिक्टी एजनसीज है लोकल एजनसीज है उनका कारेश बढ़ता है लेकिन इस जर्मयान हम यह भी देखेंगे कि पूर में जहां अगर ऐसे केसे हुए हमारे मुहले में हुए तो पहले जितनी मतलब तीवरता और जितनी क्या कहिएगा जिस तरह के और एक्शन से कि पूरा का पूरा इलाका वो कंपाइनमेंट जोन डिक्लियर करते हैं अब ज्यादा तर केसे में उस पर्टिक्लर बिल्ड कि और बहुत सरे कैसे में रेस्टेंट्स यह कहना होता जोन है तो पूरे के पूरे जो इसको कंपाइनमेंन में डाला जाए तो यह कि बड़ा पहुत है दूसरी चीज़ यह है कि इंटर स्ट्री फूमेंट जो खुला है उसमें एक चीज़ पे मुझे थोड़ी आशनका रह कि जैसे पहले अगर आप देखेंगा तो इंटर स्टेट मुव्मेंट को अहला कि इसको ज्यादा क्लाइटी है इस बार का जो आज का एमेचे डाइडलाइन से इंटर स्टेट मुव्मेंट पहले भी खुला था लेकिन एंसीयर में पटिकलर अगाजियाबाद या उनको वहां कि दीएम ने रोकना था था तो हम यह देखना हुगा है कि यहां का डिस्ट्रिक अडिनिस्ट्रेशन पिर कैसे रीक वैसे वी संजेची कि कहा गया है कि जो राजी सरकारे हैं जो प्रशासन है वो अपने सतर पर जो हालात है उनको देखते वे निर्ने ले सकता है पावंदी बढ़ा भी सकता है तो यह जिला प्रशासन पर राजी सरकार के ऊपर छूट भी दी गए लेकिन एक बात आपसे जाना चाहेंगे क्योंकि एक संकेत महत्वपुन है जो आज की दिशा निर्देश में सामने आया और वो है शेक्षनिक संस्थानों को लेकर यह कहा गया है कि जुलाई में निर्ने लिया जाएगा लेकिन उससे पहले विभिन हितधारकों के साथ, राजी सरकारों के साथ, संस्थानों के साथ एक लंबे बाचित की प्रक्रिया चलेगी विमर्श की प्रक्रिया चलेगी लेकिन यह जो संकेत दिया गया है कि अब शेक्षनिक संस्थान जुलाई में स्कूल या फॉलेज लेटर पार्ट ऑफ जुलाई में खुल सकते हैं उसके पहले नहीं तो समर्विकेशन इन्हें ही के सिस्समें आता था वह एक तरह से समर्विकेशन आप इसको मान लीजी उसके बाद जब खुलेंगे इशू यह आता है कि एक्जाम का क्या हो है किसी तरह का और भी पोर्स करना चाहते है कोई और माइन पोर्स करना चाहता है कोई किसी तरह की और किसी अक्टिविटी में इंगेज करना चाहता है किसी और तरह की इनोवेटिव या सोसल वर्क में अपने आपको इंगेज करना चाहता है तो उसके सामने एक टाइम लेकिन मैं अपने इंटराक्शन के दौरां मित्रों से अपने जानकारों से कि बहुत सारे जगह से जहां स्व्रमिक वापस लॉट आए हैं वहां स्व्रमिकों की जरूरत है और कई जगह पे उनके जो पिछला जो बेतन था एक पर जरूर सालरी वो कट बोला है अफी सारे प् एसे भी हम देख रहे हैं जिसमें कि वो स्व्रमिक वापस आना चाह रहे हैं कि तमाम वो चीज़ें हैं जिने हमें देखना बहुत जरूरी है और यह देखना होगा कि अनलॉक वान में जो छूरती जाएगी उसके तहट जो एसोपी बार-बार कहा जा रहा है कि इनका पालन करें जो दिखान निर्देश बार-बार दिये जा रहे हैं कि इनका पालन करिये उनका पालन करना भी जरूरी है अपको लगते हैं कि कुछ एक निर्णे ऐसे भी हैं जिन्हें उसके आकलन के आधार पर ही लिया जाएंगे कि हम जानते हैं कि कुछ एक जगहें हैं जहां प्रतिबंद भी जारी हैं आप सामुदाइक कारिकरम नहीं कर सकते हैं अभी सिनेमा घर नहीं खुले हैं यानि बहुत सारे लोग जाही कठ कि इस प्रक्रिया में और लॉकडाउन होने में जनता लोग जो हैं वो खुद भी काफी त्वार पे जागरूप हो गया हैं तिक हम कहीं भी जाते हैं तो लोग एक सोसल डिस्टंसिंग आप चाहें मार्केट सेंटर में जाई यहां कुछ अपवाद सरूप यहां-बहां एक काफी कॉंसेस होता हैं तो यह मॉल्स और रेस्ट्राओं और बाकी होस्पिटालिटी या जो ट्रांस्पोर्ट फुलने की बात है या इंटरस्टेट मोमेंट फुलने की बात है तो वो जागरूपता जवाई है वो काफी हिल्प परेगी मुझे क्यों एक चीज पर थोड़ भाले गूलने की बात है